नमस्कार, मेरा नाम है ऐश्वर्या और आप देख रहे हैं MP News TV. आज के इस कार्यक्रम में हम किसान बिल पर चर्चा करेंगे। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार किसान बिल को लेकर तीन विधेयक लेकर आई है, जिस पर किसानों को बहुत ज़्यादा आक्रोश है। केंद्र सरकार का कहना है कि इससे किसानों की आमदनी ही बढ़ेगी, परंतु किसान इस बात को मान नहीं रहे हैं। आक्रोश मुख्यतः केवल एक विधेयक को लेकर है। आइए जानते हैं विधेयकों को विस्तार में। पहला, आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक। इस विधेयक के अनुसार आवश्यक वस्तुओं की सूची में आए जाने वाले पदार्थों को जमाखोरी से रोकना एवं उनकी कीमतों को नियंत्रण में रखना होता है, परंतु केंद्र सरकार के नए कानून से आलू, प्याज, दलहन, तिलहन, खाद्य तेल जैसी वस्तुओं को आवश्यक वस्तुओं की सूची से हटाया जाएगा। ऐसा करने पर सरकार का कहना है कि किसानों को उनके उत्पाद का उचित मूल्यांकन भी मिलेगा और बाजार में स्पर्धा बढ़ेगी। कृषि सशक्तिकरण व संरक्षण विधेयक। इस कानून के अनुसार किसान व व्यापारी में बुआई के पहले ही समझौता हो जाएगा। इस समझौते में फसल की गुणवत्ता एवं फसल की कीमतों जैसी बातों को शामिल किया जाएगा। किसान को डिलीवरी के समय ही व्यापारी दो तिहाई राशि का भुगतान करेंगे एवं बची हुई राशि का भुगतान तीस दिन के अंदर होगा। व्यापारी की ही जिम्मेदारी रहेगी कि वह खेत से फसल उठाए। अनुबंध खेती पहले से ही की जा रही है, जैसे पेप्सिको आलू खरीदता है, कुंदरू खरीदे जाते हैं निर्यात के लिए। 2004 की गठित एम एस स्वामीनाथन कमेटी ने भी अनुबंध खेती को बढ़ावा देने की मांग की थी। अनुबंध खेती को कानूनी रूप देने से कोई भी व्यापारी किसान की ज़मीन ज़बरदस्ती हड़प नहीं सकेगा। व्यापारी किसान को सहयोग व सहायता देते हैं ताकि अच्छी गुणवत्ता का उत्पादन हो। अब आते हैं विवाद के मुद्दे पे। कृषि उत्पादन वाणिज्य व व्यापार कानून। इस कानून के तहत किसान को अब एपीएमसी यानी कृषि उत्पाद विपणन समिति में अपनी फसल बेचने पर कोई बाध्यता नहीं रहेगी। किसान अगर चाहे तो अपनी फसल मंडी के बाहर जाकर भी बेच सकते हैं। वे दूसरे राज्यों में जाकर भी अपनी फसल बेच सकते हैं, जिसके लिए उन्हें मंडी या राज्य सरकार को कोई भी उपकर, फीस या लेवी नहीं देना होगा। 2004 की गठित एम एस स्वामीनाथन कमेटी की पांचवी रिपोर्ट ने भी इसी बात को बढ़ावा देने की मांग की है। अब बात करते हैं केंद्र सरकार की कृषि विपणन के विषय में कानून लागू करने की। संविधान के अनुच्छेद 246 के अनुसार कृषि कर्म, मंडी व मेले राज्य सूची में आते हैं, परंतु संघ सूची की बयालीसवीं एंट्री के अनुसार अंतर्राज्यीय व्यापार व वाणिज्य के विनियम का अधिकार केंद्र सरकार को है। राज्य के अंदर के व्यापार व वाणिज्य राज्य सूची में आते हैं, परंतु यह संयुक्त सूची की तैंतीसवीं एंट्री से प्रभावित होता है। इसका निष्कर्ष यही निकलता है कि केंद्र सरकार के कानून राज्य सरकार के कानूनों पर हावी है।
दूसरे शब्दों में कहे तो केंद्र सरकार कृषि उत्पादन, वाणिज्य एवं व्यापार, राज्यीय व अंतर्राज्यीय के विषय में कोई भी कानून पारित कर सकती है और वह संवैधानिक रूप से वैध होगा। इस कानून को लेकर किसानों का यह कहना है कि केंद्र सरकार ने बिल में यह स्पष्ट नहीं किया है कि यदि उत्पाद को मंडी के बाहर बेचा जाएगा तो वह न्यूनतम मूल्य ला पाएगा या नहीं। किसानों को डर है कि यदि वे अपने उत्पाद को मंडी के बाहर बेचते हैं तो उन्हें कम कीमत मिलेगी। हालांकि जानकार विपणन और वाणिज्य में भेद करते हैं। उनके अनुसार जब किसान फसल की बुआई, कटाई और उसे बाजार में बेच कर आता है तो वह कृषि कर्म कहलाता है और इसी बाजार में बेचने की प्रक्रिया को कानूनी तौर पर विपणन कहते हैं। व्यापार तभी चालू होता है जब कृषि अपनी फसल का विपणन यानी उसे मंडी में बेच चुका होता है। पंजाब के किसानों का यह कहना है कि यदि एपीएमसी के विपणन के एकाधिकार को खारिज किया जाता है तो वे अपना उत्पाद कहाँ बेचेंगे, क्योंकि ज़्यादातर सरकारी खरीद एपीएमसी में ही की जाती है। एपीएमसी अगर कमाई नहीं करेंगे तो वे बंद तो नहीं होंगे, परंतु ढंग से काम भी नहीं करेंगे और इस वजह से किसानों को मजबूरन अपना उत्पाद कॉरपोरेट्स को बेचना पड़ेगा, जिसमें उन्हें कम कीमत भी मिल सकती है। किसानों की यह मांग है कि विवाद होने पर कहां जाना है, इस बात का बिल में कोई जिक्र नहीं किया है। सरकार कहती है कि वे सब डिविजनल मजिस्ट्रेट या डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर कार्यालय पहुंचे, परंतु ये कार्यालय न्यायपालिका नहीं है, न ही ये उन्हें न्याय दिला सकते हैं, न ही समय पर राशि का भुगतान। विवाद का एक और मुद्दा है न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस। किसान मांग कर रहे हैं कि न्यूनतम समर्थन मूल्य कानूनी हक में बदला जाए, परंतु केंद्र सरकार कहती है कि ऐसा करना असंभव है। न्यूनतम समर्थन मूल्य से सिर्फ 6 से 7 प्रतिशत किसानों को फायदा पहुंचता है और ये किसान ज़्यादातर हरियाणा पंजाब से होते हैं। यदि न्यूनतम समर्थन मूल्य को कानूनी रूप दे भी दिया गया तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा 8 प्रतिशत किसानों को फ़ायदा पहुंचेगा। आवश्यकता से ज़्यादा खरीदी करने की वजह से हर साल भारतीय खाद्य निगम यानी फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया को हर साल भारी नुकसान उठाना पड़ता है। अनाज पड़े पड़े ना सड़े, इस वजह से भारतीय खाद्य निगम हर साल उस अनाज को खुले बाजार में कम कीमत पर बेच देती है। यह किसान और सरकार दोनों को आर्थिक हानि पहुंचाता है। मांगे पूरी न होने की वजह से 8 दिसंबर को भारत बंद का आह्वान किया गया था। इसका समाधान यही होगा कि किसान दल व सरकार आमने-सामने आए और चर्चा से इस मुद्दे को सुलझाए। और इसी टिप्पणी से इस चर्चा से विदा लेते हैं। धन्यवाद।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।